जो बाइलरी ट्रैक्ट है उसका जो लास्ट इन्वेस्टिगेशन है ERCP, उसके बारे में स्टडी करेंगे। ERCP क्या होता है उससे पहले आप लाइक शेयर सब्सक्राइब और कमेंट बॉक्स में कमेंट भी करोगे। अब लास्ट ERCP का मतलब क्या होता है, एंडोस्कोपिक रेट्रोग्रेड कोलेंगियो पेनक्रिएटोग्राफी। अब नाम से ही पता चल रहा है कि इसमें तो पेनक्रिएट यानी पेनक्रियाज के लिए और बाइलरी सिस्टम के लिए ये जो एग्जामिनेशन होता है वो पेनक्रिएटिक एंड जो बाइलरी सिस्टम है उसके अंदर किसी भी टाइप की अबनॉर्मलिटीज़ या पैथो का फाइंड आउट लगाने के लिए ये जो इन्वेस्टिगेशन है वो किया जाता है। ठीक है, इंडिकेशन की बात करते हैं तो जॉन्डिस की कंडीशन में किया जाता है, अगर पेनक्रिएटिक डिजीज़ है तो उस कंडीशन में करना चाहिए, गॉल ब्लेडर में ट्यूमर है तब करना चाहिए। किन कंडीशन में इनको नहीं करना चाहिए, अगर ऑब्स्ट्रक्शन है इन इसोफेगस एंड ड्यूडेनम, अगर इसोफेगस एंड ड्यूडेनम के अंदर ऑब्स्ट्रक्शन है तब नहीं करना चाहिए। अक्यूट पेनक्रिएटाइटिस है, अगर पेनक्रियाज में इन्फेक्शन है तो तब भी नहीं करना चाहिए। Positive serological test for Australian antigen, अगर पॉजिटिव सीरोलॉजिकल टेस्ट है ऑस्ट्रेलियन एंटीजन के लिए तब भी नहीं करना चाहिए इस इन्वेस्टिगेशन को। अब इसमें जो कॉन्ट्रास्ट मीडिया यूज़ किए जाते हैं वो कौन-कौन से कॉन्ट्रास्ट मीडिया होता है, कॉनरेड 280 है, यूरोग्राफिन 60% है। ये जो कॉन्ट्रास्ट मीडिया होते हैं ये इसके अंदर यूज़ किया जाता है। इक्विपमेंट सेम है जैसा कि लास्ट इन्वेस्टिगेशन में किए थे। अब बस इसके अंदर एक फाइबर ऑप्टिक जो एंडोस्कोप है वो यूज़ किया जाता है, वो डिफरेंट है। पेशेंट प्रिपरेशन भी सेम है, बस कुछ जैसे एम्प्टी स्टमक होना चाहिए, सिक्स आवर्स तक कुछ भी खाना नहीं चाहिए। और टेक्निक की बात करते हैं तो the patient lies on the left side on fluoroscopy table. क्या करते हैं कि जो पेशेंट होता है उसको लेफ्ट साइड में लाइंग करवाते हैं फ्लोरोस्कोपी टेबल के ऊपर, और after that introduces the endoscope into the oesophagus and passes through the stomach into the duodenum. फिर क्या करते हैं, जो एंडोस्कोप होता है उसको इसोफेगस में डालते हुए और फिर स्टमक से पास कराते हुए और डुडेनम में डाला जाता है। ठीक है, पहले वो इसोफेगस में जाएगा, फिर स्टमक में, आफ्टर that वो डुडेनम के अंदर जाता है। The endoscope is position in the second part of duodenum. ठीक है, जो एंडोस्कोप होता है उसको कहाँ तक इंसर्ट किया जाता है, जो डुडेनम होता है उसका जो सेकेंड पार्ट होता है वहाँ तक उसको इंसर्ट किया जाता है, या फिर जो पेपी, पेपिला ऑफ वेटर होता है वहाँ तक, वहाँ तक उसको इंसर्ट करते हैं। A small amount of contrast inject, जो स्मॉल अमाउंट होती है कॉन्ट्रास्ट की वो इंजेक्ट करते हैं। Just before papilla is cannulated, patient is put in prone position की uh, जैसे ही पेपिला को कैनुलेटेड करते हैं उससे जस्ट पहले पेशेंट को प्रोन पोजीशन दी जाती है। आफ्टर that उसको two to four M L जो कॉन्ट्रास्ट होता है वो इंजेक्ट किया जाता है। और सबसे पहले क्या होता है, पेनक्रिएटिक डक्ट फिल होती है फर्स्टली, और उसके बाद में जो पेनक्रिएटिक और जो कॉमन बाइल डक्ट होती है वो साथ साथ में फिलअप होती हैं। ठीक है, Fill simultaneously and exposure taken in prone oblique और लेटरल और जो एक्सपोजर होते हैं वो प्रोन ऑब्लिक और लेटरल में लिए जाते हैं। फ़िल्म वही सेम है प्रोन ऑब्लिक लेटरल और केयर है तो बेड रेस्ट बोल दो बीपी पल्स रेगुलर चेक करो और कॉम्प्लिकेशंस की बात करेंगे तो पेनक्रियास से कुछ डेज़ के लिए ब्लीडिंग हो सकती है। ठीक है बाय बाय टेक केयर।